क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है। भारत और इंग्लैंड के बीच धर्मशाला में पांचवां और आखिरी टेस्ट मैच चल रहा है और इस टेस्ट मैच के पहले दिन भारत ने अंग्रेजों पर शिकंजा कस लिया है। कुलदीप यादव के नाम का तूफान भारत के लिए आया और कुलदीप ने अंग्रेजों को दिन में ही तारे दिखा दिए। जैक क्राउली को तो जिस बॉल पर बोल्ड किया वो इस साल की सबसे बेस्ट बॉल बन गई। हालात ये थे कि कुलदीप की ये बॉल सत्तर डिग्री तक घूम गई। जैक क्राउली देखते रह गए और कुलदीप ने उन्हें बोल्ड कर दिया। खुद अंग्रेज कप्तान बेन स्टोक्स तक को यकीन नहीं हुआ और बेन स्टोक्स भी कुलदीप के मुरीद हो गए। तो दिखाते हैं आपको, बताते हैं पहले दिन क्या हुआ, कैसे कुलदीप ने झटके एक के बाद एक विकेट और आखिरकार अड़तीसवें ओवर में कैसे कुलदीप ने मचा दिया गदर, जो कि टर्निंग पॉइंट भी बन गया। सबसे खास बॉल के साथ सब कुछ दिखाएंगे, आप भी इस पर कमेंट जरूर करें। तो धर्मशाला में अंग्रेजों ने टॉस जीता, पहले बल्लेबाजी चुनी। शुरुआत भी काफी अच्छी रही। मौसम भले ही ठंडा था, बर्फीली हवाएं चल रही थी, मगर तेज गेंदबाज कुछ खास कर नहीं पाए और अंग्रेज ओपनर्स ने अच्छी शुरुआत दी। लेकिन जैसे ही रोहित ने स्पिनर्स को मोर्चे पर लगाया, सफलता मिलने लगी। कुलदीप यादव ने अपने दूसरे ओवर में पहले बेन डकेट को आउट किया, फिर लंच से ठीक पहले ओली पॉप को भी चलता कर दिया। अब लंच के बाद जैसे ही खेल शुरू हुआ तो जैक क्राउली काफी अच्छा खेल रहे थे, सेट हो चुके थे, चौके छक्के जड़ रहे थे और अंग्रेजों के अंदाज में बहुत तेजी से रन बना रहे थे और भारतीय टीम बैकफुट पर आ चुकी थी। सिर्फ तीन विकेट गिरे थे और एक सौ पचहत्तर रन अंग्रेज बना चुके थे। अब आया अड़तीसवां ओवर, जो कि टर्निंग पॉइंट भी बना और इतिहास का गवाह भी बना, क्योंकि कुलदीप यादव ने यहीं पर गदर मचा दिया, तहलका मचा दिया। एक ऐसी अबूझ बॉल पर क्राउली को बोल्ड कर दिया जो कि खुद कुलदीप भी यकीन नहीं कर पाए। अड़तीसवें ओवर की दूसरी बॉल कुलदीप ने पूरी फ्लाइट के साथ डाली। जब क्राउली को लगा कि बॉल ड्राइव करने के लिए लेंथ बॉल है, ड्राइव किया जाए, मगर यहीं पर खेल हो गया। ऑफ स्टंप से बाहर गिरी बॉल ड्रिफ्ट हुई, पूरी तरह से सत्तर डिग्री से भी ज्यादा एंगल में घूम गई। बैट्समैन को बॉल ने चकमा दिया और लेग स्टंप पर जा लगी। जैक क्राउली बोल्ड हो गए। जी हां, ऑफ स्टंप से बाहर की बॉल इतनी ज्यादा टर्न हुई कि लेग स्टंप के बाहरी हिस्से पर बॉल लगी और जैक क्राउली बोल्ड हो गए। सत्तर डिग्री के एंगल से बॉल ने उन्हें बोल्ड किया। उन्हें यकीन नहीं हो रहा था कि वो आउट हो गए। जैक क्राउली शतक की तरफ बढ़ रहे थे, उन्यासी उन्यासी रन बना चुके थे और वो भी काफी तेजी से, मगर कुलदीप यादव ने सेट बल्लेबाज को ढेर कर दिया, आउट कर दिया और बड़ा विकेट यहां पर जैक क्राउली के रूप में गिर गया। अब कैमरा अंग्रेज कप्तान बेन स्टोक्स की तरफ गया तो पहले बेन स्टोक्स भी काफी ज्यादा हैरान दिखे, अपनी जगह खड़े हो गए और उसके बाद बेन स्टोक्स ने कुलदीप यादव की ताली बजाई। अब ये बॉल कमेंटेटर्स के मुताबिक इस साल की सबसे बेस्ट बॉल बन गई। हालांकि कुछ तो इसे इस दशक यानी कि पिछले दस साल की सबसे बेस्ट बॉल कह रहे थे, क्योंकि कुलदीप यादव ने बॉल की ही ऐसी थी, शानदार बॉल थी, सत्तर डिग्री का टर्न था जो कि कमाल था और विकेट भी निकाल लिया। अब इसके बाद भी कुलदीप कहां रुकने वाले थे। नए बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो ने कुलदीप पर चार्ज लिया, कुछ प्रेशर में लाने की कोशिश की, लंबे छक्के भी लगाए, लेकिन कुलदीप ने ऐसा पलटी मारकर बदला लिया कि बेयरस्टो भी देर हो गए। शानदार गुगली पर बेयरस्टो का भी काम तमाम कर दिया और अंग्रेजों को अकेले दम पर चौथा झटका दे दिया।
इतना नहीं, अगले ही ओवर में जडेजा ने विकेट लिया तो उसके बाद कुलदीप यादव ने अगले ओवर में एक और बहुत बड़ा झटका दिया। अंग्रेज कप्तान बेन स्टोक्स के रूप में छठा विकेट एल बी डब्ल्यू आउट कर दिया, यानी कि अपना पांचवां विकेट पंजा पूरा कर लिया। और टेस्ट क्रिकेट में कुलदीप यादव ने पचास विकेट भी पूरे कर लिए और सिर्फ बारह टेस्ट मैचों में ही। और यही नहीं, इसके बाद रवि अश्विन को रोहित ने मोर्चे पर लगाया तो दो विकेट अश्विन ने भी झटक लिए, यानी कि पहले दिन पूरी तरह से अंग्रेजों को नेस्तनाबूद कर दिया। जो अंग्रेज अच्छी पोजीशन में लग रहे थे, जो तीन विकेट के नुकसान पर एक सौ पचहत्तर रन थे, वही अंग्रेज अगले आठ रन पर अपने पांच विकेट गवा बैठे, यानी कि एक सौ तिरासी रन पर आठ विकेट गिर गए। हालांकि इसके बाद कुछ देर अंग्रेजों ने संघर्ष किया मगर बहुत देर तक टिक नहीं पाए। लेकिन कुल मिलाकर पहले दिन कुलदीप यादव की गेंदबाजी शानदार रही। कुलदीप ने अकेले दम पर पहले अंग्रेजों को लगाम बांध कर रखी और फिर उसके बाद ढेर कर दिया। नहीं तो अंग्रेजों की कंडीशन बहुत ज्यादा अच्छी हो सकती थी, चार सौ के पार भी स्कोर हो सकता था। लेकिन कुलदीप ने यहां पर कमाल की बॉलिंग की और खासतौर पर अड़तीसवें ओवर की वो बॉल सबसे बेहतरीन थी जिसमें सत्तर डिग्री के टर्न पर जैक क्राउली का विकेट लिया और ये विकेट सालों साल याद रखा जाएगा। तो आपका कुलदीप यादव की इस बॉलिंग पर क्या कहना है, कमेंट करके आप जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें।
क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OF CRICKET को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OF CRICKET की हर खबर सबसे पहले।